हेलो फ्रेंड्स, क्या आप लोग भी pregnancy प्लान कर रहे हैं? हर महीने आप वहाँ पर ओव्यूलेशन ट्रैक करते हैं, दवाइयाँ चल रही है, आपको ओव्यूलेशन का पता चल रहा है, ओव्यूलेशन तक को हम कैसे भी करके मैनेज कर लेते हैं, लेकिन दिक्कत आती है तो वो है बच्चे को चिपकने में, IMPLANTATION में। क्या आपका भी IMPLANTATION नहीं हो रहा है? कितनी भी अच्छी ट्रीटमेंट ले रहे हो, कितनी भी अच्छी होम रेमेडी फॉलो करो, सारी चीज़ें आप वहाँ पर अच्छे से फॉलो करने के बावजूद भी आपकी pregnancy नहीं पॉजिटिव आ रही है, तो वहाँ पर एक दिक्कत ये हो सकती है कि ओव्यूलेशन तक का सफ़र तो हम सबको ट्रैक भी कर पाते हैं, पता भी चल जाता है, लेकिन उसके बाद IMPLANTATION में कहाँ पे दिक्कत आती है वो हम जान नहीं सकते हैं। और बहुत सारी महिला होती है जिसको IMPLANTATION में बच्चे को चिपकने में दिक्कत आती है। कभी-कभी IMPLANTATION हो जाने के बाद भी FAIL हो जाता है, यानी कि आपको सिम्टम आएंगे बॉडी में, ऐसा लगेगा कि इस महीने तो कंफर्म हो ही जाएगी, लेकिन अचानक से पीरियड आ जाता है। आप कितनी भी तकेदारी रख लो, वहाँ पर कभी-कभी केमिकल pregnancy तक भी हो जाती है, यानी कि एक बार यूपीटी पॉजिटिव आए, 8-10 दिन में पीरियड आ जाता है। तो ऐसे में यहाँ पर IMPLANTATION FAIL हो रहा हो आपका, और उसमें बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल ये है कि मेरी बॉडी में हीट ज़्यादा है, तो उस हीट को कम करके मैं IMPLANTATION की स्पीड कैसे बढ़ा सकती हूँ, यानी कि ऐसा मैं क्या करूँ जिससे बॉडी हीट कम हो। और क्या ये बॉडी हीट जैसे कुछ होता है, बॉडी हीट की चलते आपका IMPLANTATION में दिक्कत आ सकती है? ये बहुत सारे सवाल मुझे लोग पूछते हैं, जिसका जवाब आज इस वीडियो में मैं देने वाली हूँ। यदि आपको भी बॉडी हीट की दिक्कत है तो उसको ठीक करने के उपाय भी मैं आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो IMPLANTATION अच्छे से हो जाए, इसी महीने आपकी pregnancy conceive हो जाए, उसके लिए क्या करना है उसके लिए वीडियो आखिरी तक देखते रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं की इस चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपकी बॉडी हीट को कम करके जल्दी से इस समर में भी कैसे हम pregnancy conceive कर सकते हैं। देखो यहाँ पर समर अभी चल रहा है तो समर में दिक्कत और ज़्यादा बढ़ जाती है, IMPLANTATION भी FAIL हो जाता है और अबॉर्शन रेट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो क्या गर्मी का इम्पेक्ट बॉडी पे होता है? जी हाँ, गर्मी का इम्पेक्ट बॉडी पे रहता है। इसलिए कभी-कभी ये बोलते हैं कि गर्मी की सीज़न में आपको गर्म चीज़ें नहीं खानी चाहिए, मसालेदार चीज़ें कम खानी चाहिए। मैंगो भी गर्म पड़ती है तो आम भी आपको एक से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। वहाँ पे ठंडक देने वाली चीज़ें जैसे शरबत वगैरह या फिर आपको तरबूज खाना चाहिए, तो ये सारे फ्रूट्स भी आपको खाने के लिए बोलते हैं जिससे आपकी बॉडी में ठंडक रहे। तो गर्मियों के सीज़न में बॉडी हीट थोड़ी सी और ज़्यादा बढ़ जाती है, एसिडिटी की दिक्कत भी बढ़ जाती है, आपको वहाँ पर बॉडी में बहुत ज़्यादा गर्मी लगेगी, पाँव के तलवों में गर्मी लगेगी, पसीना ज़्यादा आएगा, ये सारे समर के कॉमन सिम्टम है। तो क्या ऐसे में IMPLANTATION के ऊपर वो वहाँ पे प्रभाव डालता है, क्या उसके चलते IMPLANTATION FAIL हो जाता है? तो जी हाँ, समर में ये चीज़ें क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि बॉडी हीट आपकी बढ़ जाएगी। अब बॉडी टेम्परेचर की यहाँ पर हम बात नहीं कर रहे। टेम्परेचर आप चाहे समर हो, विंटर हो या मानसून हो, आपका टेम्परेचर है वो थर्टी सेवन पे ही रहेगा, वो उससे ज़्यादा बढ़ेगा कम नहीं होगा। कभी कभी वहाँ पे ओव्यूलेशन टाइम पे बढ़ जाते है, प्रेगनेंसी रुकती है तो बढ़ जाता है, उसकी बात नहीं करें, लेकिन वो टेम्परेचर बॉडी अपना स्टेबल रखती है। वेदर का बॉडी के टेम्परेचर के ऊपर इतना इफेक्ट नहीं होता है, लेकिन किसी की तासीर ऐसी होती है, स्पेशली आयुर्वेदा में जो कहते हैं तासीर के मुताबिक वो लोग दवाई देते हैं, तो कभी-कभी आपकी तासीर ही गर्म होगी तो उन लोगों को IMPLANTATION में और ज़्यादा दिक्कत आएगी। तो यदि आप भी चाहते हैं कि आपका IMPLANTATION अच्छे से हो जाए, इसी महीने आपकी pregnancy conceive हो जाए, बॉडी हीट आपको दिक्कत ना दे और आप अपनी बॉडी में ठंडक करना चाहते हैं, तो आप इसी महीने से शुरू कर दीजिए saunf ka pani. saunf ka pani पीने से आपकी बॉडी हीट कम होगी। देखो यहाँ पे गुजरात में, हम स्पेशली गुजरात की बात करें तो समर जैसे ही आता है, हर कोई डेली के तौर पे, चाहे वो प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, डेली के तौर पे saunf ka pani पीते हैं, क्योंकि वो ठंडक देता है, आपकी तासीर को वो ठंडा रखता है और आपकी बॉडी में जो हीट होती है उसको कम करेगा। तो यदि आप वहाँ पर IMPLANTATION की बात कर रहे हैं, हम pregnancy conceive करने की बात कर रहे हैं, तो उस टाइम पे ये जो saunf ka pani है वो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। और उसमें हम एक दूसरी चीज़ आपके लिए लेकर आए हैं, saunf ka pani प्लेन नहीं पीना क्योंकि वो अच्छा नहीं लगेगा, उसके अंदर शुगर डालेंगे तो वो नुकसान करेगा। आपको उसके अंदर डालना है खड़ी शक्कर या फिर मिश्री, उसका पाउडर बना के डालना है। तो अब saunf ka pani कैसे बताएं, उसकी रेसिपी हम बता देते हैं। आपको सौंफ का पाउडर बना लेना है और खड़ी शक्कर या फिर मिश्री, उसका भी आपको पाउडर बना लेना है। अब एक गिलास पानी लेना है। पानी आप ठंडा भी ले सकते हैं, मटके का पानी भी ले सकते हैं, जैसा आपको इच्छा लगे। तो एक गिलास पानी लीजिए, उसके अंदर एक चम्मच सौंफ का पाउडर डाल दीजिए और एक चम्मच खड़ी शक्कर या फिर मिश्री पाउडर डाल दीजिए। उसको अच्छे से मिक्स करके आपको पी जाना है। एक दिन में एक ही बार आपको पीना है। अब कब कब ले सकते हैं आप? आप उसको सुबह में दस बजे भी ले सकते हैं या शाम के चार बजे भी ले सकते हैं। एक दिन में एक ही बार आपको लेना है। उसके साथ क्या दूसरी होम रेमेडी ट्राई कर सकते हैं? तो जी हाँ, आप दूसरी होम रेमेडी अपने डॉक्टर को कंसल्ट करने के बाद ही ट्राई कीजिएगा। याद रखिएगा, हर कोई होम रेमेडी आपके लिए नहीं होती है, तो जितनी भी होम रेमेडी का वीडियो आप यूट्यूब पे देखें, सारे के सारे आप फॉलो मत कीजिए। कुछ होम रेमेडी हाई एमएच वाले पेशेंट के लिए होती है, कुछ होम रेमेडी लो एमएच वाले पेशेंट के लिए होती है, कुछ वहाँ पर ट्यूब्स बंद के लिए होती है। तो हर एक होम रेमेडी बिना सोचे समझे आप वहाँ पर पियेंगे तो आपके हार्मोन इम्बेलेंस होगा, ओव्यूलेशन में दिक्कत आएगी, IMPLANTATION में दिक्कत आएगी। तो बिना डॉक्टर को कंसल्ट किए कोई भी होम रेमेडी आपको फॉलो नहीं करनी है। इस वीडियो में मैंने बताया, उसमें कुछ भी क्वेरी हो, कुछ भी कंफ्यूजन हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं या हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। या फिर आप हमारी Telephonic appointment भी बुक करा सकते हैं। Pregnancy conceive होने में कोई भी दिक्कत हो, चाहे ट्यूब बंद हो या ओव्यूलेशन में दिक्कत आ रही हो या फिर आपके अंडे फूट नहीं रहे, अच्छे से बन नहीं रहे हैं, हस्बैंड की रिपोर्ट में कोई दिक्कत हो, ए एम एच हाई कम, कोई भी दिक्कत हो, pregnancy conceive होने में भी दिक्कत आ रही है तो होम्योपैथिक मेडिसिन मिरेकुलस वर्क करती है। आप उसके लिए हमारी Telephonic appointment बुक करा सकते हैं। Telephonic appointment बुक कराने की सारी डिटेल हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखी है। WhatsApp नंबर है, वहाँ पे उतना ही मैसेज करने मुझे appointment चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। तो appointment बुक करा के आप वहाँ पर जल्दी से pregnancy conceive कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।